तो ये रहे जौले लाल पराटे जौले लाल तो इसली बोल रहा हूँ कि इसकी Mormon की शेप कुछ ऐसी ही है हमारे प्लेट की इमने इसको जौले लाल पोल दिया अलाकि इसमें है कुछ अलग की मूली आप जब भी लाएंगे तो मूली के पत्तों को आप फेक देते होंगे आज इस वीडियो देखने के बाद कभी भी आप मूली के पत्तों को नहीं फेकेंगे उनसे हम बनाएंगे इतने soft soft पराठे पिछले बता देता हूँ तो हम लाए मूली तो मूली तो हमने इस्तमाल कर लिए और मूली के पत्ते बचा लिए और इससे बनाएंगे super soft tasty पराठे जो पेट के लिए बहुत अच्छे होते हैं पेट में किसी भी पराठ कोई गड़ बड़ी है तो मूली के पत्ते के पराठे बहुत फायदे मन्द होते हैं तो नीचे के मोटे वाले तंठल यहां पर हमको काट के फिंक देना है फिर इन पत्तों को अच्छी तरीके से साफ कर लेना है और बीच में इसे डो टुकड़े कर लेना है पतलब इनके नरम डंठल भी हम इस्तेमाल करेंगे फेकना नहीं है बहुत ज़्यादा बारी काटने के विज़रोत नहीं है बस इस तरह करना है कि पतीली में हम पानी लेंगे और उसके अंदर इन सारे पत्तों को एक साथ डाल कर 3-4 मिनट हम उबाल लेंगे तो यह अच्छी तरीके से उबल जाएंगे तो हमारे पराठे बनाने में हमको बहुत ज़्यादा मदद मिलने वाली है देखिए तीन से चार में अच्छी तरीके से पक जाएंगे और इनका कलर इसी तरीके से हरा बना रहे काला न पड़े उसके लिए करना है हमको दूसरे वरतन में लेना है ठंडा पानी और इनको इसके अंदर डालना है इससे इनकी कुकिंग प्रोसेस खतम हो जाएगी और ठंडे पानी में जाते ही ये अपना कलर परकरार रखेंगे तो उसके बाद हमें बनाना है इनका पेस्ट जैसे ये ठंडे हो जाएंगे न बहतरी पेस्ट बनाना है तो पानी छान करके हम ले लेंगे इसे एक मिक्सर जार में और इसके स्वात को बढ़ाने के लिए कुछ चीजे जैसे कि यहाँ पर खुड़ी सी लसन खुड़ी सी अदरक और ये धनिया पत्ति धनिया पत्ति अगर देसी वाली होना बहुत बहतर सौद आएगा और इसे हम पेस्ट बना लेते हैं एक और यह देखिए कितना बढ़ी है हमारा कलर एक दम हारा बना हुआ है वास तो पराठे भी उतने अच्छ देखने में लगेंगे और खाने में भी यहां पर एक बाउल में ले रहे हैं गेहूं को आटा दो कप दो कप वजन से कहते हूं तो लगबख होंगे 300 ग्राम यहां पर इनसे हम 4-5 लोग लिए पराठे आसानी से बना लेंगे यहां पर मिला दिया है आदा चमच गरम मसाला एक चमच नमक और एक छोटे चमच धनिय पाउडर आदा चमच हल्दी पाउडर आदा चमच लाल मिर्च पाउडर और क्या बस यह हमारा पेस्ट और यहां पर पानी अगरा कुछ नहीं डालेंगे हैं देखिए इसके अंदर इतना मौश्या रेकों कि जो हमने पत्ते थे उनको निकाला तो उसको पीसा उसके अंदर काफी पानी था अब भी पानी बिल्कुल भी नहीं मिलाना है इस तरीके से अच्छे से मिक्स करना है और देखीगा बिना पानी मिलाए ही जो हमारे पेस्ट का जो मौश्या था उसके अंदर जुतनी पानी था जो नमी थी उससे ही हमारा एकदम सुपर सॉफ्ट डो बन कर हो पूल जाएगा तो फिर सही से एडेस्ट कर लेंगे हाथों से हम ऐसे और फिर क्या जिस साइज का शेप आपको चाहिए उससाब से लेना है तो यहां पर हम ले रहे हैं छोटा सपीड़ा एक आपको बेल करके दिखाते हैं कितनी आसानी से यह बिल जाएगा को कि इतना नरम है इतना बढ़िया है इतना परफेक्ट है इस तरीके छोटा सपीड़ा लेकर टैप कर रहा है और यहां पर आज बिना पल्थन के कुछ यह वाला बनाएंगे आप चाहें तो पल्थन लगा कर भी बना सकते हैं गेहूं का आटा नीचे उसमें फैलाई है उसके उपर से बेल ल जालेंगे तब जब गरम हो जाए तो इस तरीके से डालना है कुछ देर में जब इस सिख जाएगा तब हम इसे पल्टेंगे इसमें किसी भी तरब तेल ने लगाए हमने इस बात का आप ध्यान दीजेगा आप पहली बार बना रहे हैं तो इस तरीके जब सिख जाए उसके के बाद ही हमको इसमें लगाना और आपके पार इस तरीका अगर ब्रश है ना तो आपका काम बहुत आसानी से हो जाएगा बहुत कम तेल लगेगा पराठों में चम्मा से डालते हैं तो कोई भी कम जादा हुआता है ना बस ब्रश एक दम जितनी जरूर थे उतना आप लगाईए और दूसरी तर प्लट कर भी देखिए जब सिख गया उसके बाद हमने यहां पर आइलिंग करी और फिर इसे प्लट कर सेंगेंगे और अच्छी तरह देख सकें और फेस्बूक और इंस्ट्रगाम पर आपको फॉलो कर लेना है इस तरीके की धेर सारी रेस्पी से बागी है जो मैं शेयर करने वाला हूं जो आपके बहुत काम आने वाली है और देखिए इतने सारे बढ़ियें से पराठे बनाकर होगे तयार